पेट्रोल पम्प के कैश बॉक्स से नकदी चोरी करने वाले अभियुक्त को इटावा पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उसके पास से चोरी किए गए चालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये व चोरी में इस्तेमाल की गई कार भी बरामद की गई है। इटावा एसएसपी संजय कुमार वर्मा के निर्देशन में बसरेहर थाना अध्यक्ष कपिल चौधरी, एसआई उमेश कुमार, एसआई राजेंद्र सिंह ने पुलिस बल के साथ मुखबिर की सूचना पर लोहिया पुल के पास से पंजाब निवासी चोर फकीर चंद को गिरफ्तार किया है। बारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को बसरेहर के एक पेट्रोल पंप से दो अज्ञात चोरों ने मोबाइल खरीदने के बहाने कैश बॉक्स से तेरासी हजार रुपये से ज़्यादा की चोरी की थी। सीसीटीवी के जरिए इनकी चोरों की पहचान की गई है, जिसका इनकी गिरफ्तारी हो सकी। Khabar Harpal के लिए इटावा से अभिनंदन जैन की खबर।
दिनांक 12 तारीख को 12 फरवरी 2024 को बसरेहर पड़ता है जनपद इटावा में एक पेट्रोल पंप है भारत पेट्रोलियम का फिलिंग स्टेशन। उस पेट्रोल पंप पर तिरासी हज़ार चार सौ रुपये टप्पेबाजी करके आ, क्या कहते हैं मोबिल आयल निकालने लेने के बहाने निकाल लिया गया था। उनके जो उनका बॉक्स होता है उसमें से निकाल लिया गया था। और इनकी जो जब तमाम कैमरों का जो ऑपरेशन त्रिनेत्र के तहत हमारे जनपद में लगाए गए हैं उनसे तमाम जब देखा गया फुटेज देखे गए तो कुछ पहचान हुई और गाड़ी जो थी जो उनके साथ गाड़ी थी हरियाणा नंबर की थी एचआर नंबर की उसके आधार पर हमारी पुलिस टीम जो थी बसरेहर की कपिल चौधरी उनकी टीम द्वारा काफ़ी प्रयास किया गया इसमें जिसके बाद जो है ये पता चला कि ये गाड़ी फजिलका और पंजाब के भटिंडा से कनेक्टेड है और वहाँ के ही मालिक लोग हैं। तो ये इस वहाँ पर हमारी टीम गई फिर वहाँ पर पूरा पता किया। मेरे द्वारा भी वहाँ पर वहाँ के जो स्थानीय आईपीएस अफसर हैं उनसे बात किया गया और तब जाके डेवलप हुआ कि ये लोग हैं और ये लोग गोरखपुर गए हुए थे और गोरखपुर से जब इनसे पूछताछ की जाती है तो गोरखपुर इन्होंने जाना स्वीकार किया और ऑर्केस्ट्रा में काम करने वाले छः सात लोग इनकी गाड़ी में लद के गए थे और लौटते समय सैफई में इनकी रिश्तेदारी है, उसके बहाने पर आए थे और पहला चूँकि हाईवे से पहला मार्केट पड़ता है बसरेहर में, जिसकी वजह से उन्होंने घटना जो है, हालाँकि ये भी बताया जाता है कि दो तीन जो सोनार की दुकान है और किसी और दुकान पर उन्होंने प्रयास किया था, तीसरी बार में ये सफल हुए पैसा निकालने में, टप्पेबाजी करने में। तो इस प्रकार से ये काफ़ी दूर के रहने वाले हैं, फजिलका और भटिंडा के रहने वाले हैं और इनको गिरफ्तार किया गया है नियमानुसार तीन सौ अस्सी I P C में चार सौ ग्यारह। इनके पास से जो तिरासी हज़ार में से चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये बरामद भी किए कर लिए गए हैं। बाकी इसमें दो अभियुक्त और शामिल हैं जो कि रिंकू और अरुण हैं और उनको शीघ्र ही भटिंडा से गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
इनका कोई आपराधिक रिकॉर्ड भी है सर?
देखिए, यह निश्चित तौर से चूँकि ये इनका गिरोह है और टप्पेबाज हैं और काफ़ी शातिर टप्पेबाज हैं और किसी न किसी बहाने से ये घटनाएं कर देते हैं, तो इनका आपराधिक इतिहास अवश्य ही होगा। इनके इन मेरे द्वारा एस एच ओ को निर्देशित किया गया है, इनका आपराधिक इतिहास पता कर लें। बाकी जो भी नियमानुसार विधिक कार्रवाई है उसमें अमल में ला करके कठोरतम कार्रवाई की जाएगी।